Hello everyone, this is Amar Jaiswal and you are watching my channel Maths by Amar Anand. तो गाइज अभी अभी एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए एसएससी ने दे दिया है। अभी अभी SSC GD का जो है नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। आइए देखते हैं कि आपका एग्जाम कब है, कितने वैकेंसी आए हैं, आपको किस तरह से तैयारी करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। ओके, ये रहा हमारा नोटिफिकेशन। तो इसमें दिया गया है SSC GD दो हज़ार चौबीस, ठीक है, date for submission of online application चौबीस तारीख से इकतीस तारीख, इकतीस दिसंबर। तो आप लोग समझ रहे हो, आप लोग के पास अभी एक से एक महीना लगभग पांच दिन तक फॉर्म भरने का टाइम है। कल से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा और लास्ट डेट जो है इक्कीस दिसंबर को है, इकतीस दिसंबर को है फॉर्म भरने का। आप लोग टाइम से फॉर्म भर देना भाई लोग, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या है। Schedule of computer based exam जो है फरवरी मार्च में होगा, ठीक है। आप लोग का एग्जाम जो होने वाला है वो फरवरी के लास्ट वीक में स्टार्ट होगा, मार्च के फर्स्ट वीक तक चलेगा। लगभग आप लोग समझ जाओ बीस फरवरी से लेके दस मार्च तक के बीच आप लोग का एग्जाम होने वाला है। तो get ready for get ready for examination guys, time नहीं है आप लोग के पास। ओके, आप लोग लग जाओ एग्जाम में। अब आइए देखते हैं इसमें वैकेंसी कितनी है। वैकेंसी अगर देखी जाए तो टोटल जो वैकेंसी है वो छब्बीस हजार एक सौ छियालीस वैकेंसी है। काफी बम्पर वैकेंसी है। आप लोग को ये मौका जाने नहीं देना है। आप लोग अच्छे से तैयारी में लग जाओ, फॉर्म भर दो। और साथ ही साथ अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब इस चैनल। आप लोग के लिए आगे भी कई इंपॉर्टेंट न्यूज जो है, इंपॉर्टेंट अपडेट जो है आप लोग के लिए मैं लाता रहूंगा, ठीक है। इसमें देखो बीएसएफ का जो वैकेंसी है वो छह हजार एक सौ चौहत्तर है, सीआईएसएफ का ग्यारह हजार पच्चीस है, सीआरपीएफ का तीन हजार तीन सौ सैंतीस है, एसएसबी का छह सौ पैंतीस है, आईटीबीपी का तीन हजार एक सौ उनचा एक सौ नवासी है, असम राइफल का चौदह सौ नब्बे है, एसएसएफ का दो सौ छियानवे है। टोटल दो छब्बीस हजार एक सौ छियालीस वैकेंसी है। फीमेल का वैकेंसी अगर देखा जाए तो ओवरऑल दो हजार सात सौ निन्यानवे है और मेल का वैकेंसी जो है वो तेईस हजार तीन सौ सैतालीस है। तो यही हमारी न्यूज़ था, आज का अपडेट था गाइस, ठीक है। और आप लोग का एज रिलैक्सेशन वगैरह सबको आप तो पता ही है आप लोग को, ठीक है। एज लिमिट जो है अनरिजर्व के लिए अठारह से तेईस साल है। एससी एसटी को पाँच साल का रिजर्वेशन मिलता है, ओबीसी को तीन साल का रिजर्वेशन मिलता है, एक्स सर्विसमैन को भी three years after deduction of the military service, military service छोड़ने के बाद तीन, तीन साल का उसको एज रिलैक्सेशन मिलता है, ठीक है। तो इस तरह से आप ये नोटिफिकेशन आप लोग देख सकते हो। मैं इस नोटिफिकेशन को अपने चैनल पे डाल देता हूँ, वहां से आप इस नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लो, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही गाइस। तो अगर आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो please subscribe this channel, share this video and like this video. Okay, thank you, thank you very much guys.